ताज़ा तरीन खबरों के लिए Prime News24 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।
नमस्कार, मैं निकिता और आप देख रहे हैं Prime News24. गुरुवार को मुख्यमंत्री आवास में मंथन कार्यक्रम आयोजित किया गया। मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की पहल पर आयोजित मंथन में मंत्रियों और विधायकों ने गहन विचार विमर्श किया। मंत्रियों ने अपने विभागों की तीन वर्ष की उपलब्धियों के बारे में बताते हुए साथ ही भावी कार्य योजना भी विधायकों के समक्ष रखी। विधायकों ने अपने क्षेत्र की आवश्यकताओं से अवगत कराने के साथ ही सुझाव भी दिए। सीएम आवास स्थित सभागार में आयोजित मंथन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने प्रदेश सरकार को तीन वर्ष की अवधि में किए गए कार्यों का उल्लेख करते हुए विकास की भावी रणनीति पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि मंथन कार्यक्रम की पूर्व संध्या पर मंत्रीगणों एवं विधायक गणों से हुए विचार विमर्श में राज्य के समग्र विकास की दिशा तय करने को संबंधित महत्वपूर्ण सुझाव प्राप्त हुए हैं। इस मंथन से प्राप्त होने वाला अमृत प्रदेश को नई दिशा देने में मददगार होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि इन तीन वर्षों में हम क्या कर पाए हैं, इसका आकलन करने को मिला है। तीन वर्ष की इस अवधि में राज्य के हित में की गई सत्तावन प्रतिशत घोषणाएँ पूर्ण की जा चुकी हैं। अन्य घोषणाओं पर कार्रवाई गतिमान है। सीएम घोषणाओं का शत प्रतिशत अनुपालन सुनिश्चित करने के निर्देश अधिकारियों को दिए गए हैं। हम घोषणा पत्र के अनुपालन की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। घोषणा पत्र के इतर भी कई कार्य जनहित में किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार के तीन वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर हमने तीन कार्यक्रमों के आयोजन का लक्ष्य रखा है। इसमें रिवर्स प्लान की दिशा में पहल करने वाले युवाओं एवं आवा अपना घर के संदेश का आधार तैयार करने वालों का सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त रामनगर में एडवेंचर समिट का आयोजन किया जाएगा। टिहरी झील को देश व दुनिया में पहचान दिलाने तथा एडवेंचर टूरिज्म का प्रमुख केंद्र बनाने के लिए टिहरी लेक महोत्सव को बड़ी भव्यता के साथ आयोजित किया जाएगा। Prime News24 के लिए उत्तराखंड ब्यूरो की रिपोर्ट।